हाँ जी बच्चा पार्टी, शुरू करें। कयामत से ही कयामत तक। मैं विपिन आपके सामने एक बार फिर आज लेकर आया हूँ लेक्चर नंबर 48 ऑन SmartRead वोकैब। हमेशा की तरह आज के इस लेक्चर में मैं डिस्कस करने वाला हूँ SmartRead ड्रिल नंबर 48 में जो पैसेज हमने आपके लिए पिक किया है उसके important complex difficult words, phrases, idioms या फिर फ्रेजल वर्ब्स को। तो चलिए शुरू करते हैं with the very first word of the day which is apocalypse. Reference क्या लिखा है? Reaction to this information so far straddles the spectrum from financial apocalypse is nigh. Okay, to so what? अब यहाँ पे straddles the spectrum एक idiom आया है, इसको हम भी डिस्कस करेंगे। नाई बेसिकली इसका मतलब होता है वेरी नियर, एडजेक्टिव है ये टाइम के कॉन्टेक्स्ट में जो बस होने ही वाला है। आ, जैसे बोल सकते हैं आपकी the end is नाई, यानी जो अंत है वो बस आने ही वाला है। और हम बात कर रहे थे एपोकलिप्स की, तो एपोकलिप्स का मीनिंग लिखा हुआ है अ ग्रेट डिजास्टर और कैटेस्ट्रॉफी, यानी कि बर्बादी, तबाही, बर्बादी छोड़िए तबाही, पूरी तरीके से सब कुछ तबाह हो जाए, कयामत, उर्दू में बोलते हैं कयामत, यानी कि सब कुछ ख़त्म हो गया उस दिन, तो हम बोलेंगे उसको एपोकलिप्स हमने फेस किया। अब ये देखिए, ये कोई I believe कोई सिटी है, वहाँ पे कोई अटैक हुआ है। जैसे इस समय यूक्रेन की हालत ऐसी ही होगी, वहाँ पे जो बिल्डिंग्स हैं, इवन फ़िलिस्तीन की भी हालत ऐसी ही होगी। तो इस तरीके की जो सीन्स आपको देखने को मिलते हैं तब आप बोलेंगे कि ऐसी जगहों पे हम क्या देखने को मिल रहा है, एपोकलिप्स, पूरी तरीके से तबाह होना, बर्बाद हो जाना, सब कुछ उजड़ जाना, ठीक है। सो कंप्लीट डिस्ट्रक्शन, इसको आप ऐसे भी ले सकते हैं। अभी हमारे सामने एग्जाम्पल है, पढ़ते हैं। Events such as the COVID nineteen pandemic which had significant health, economic and social repercussions globally and in India might be termed a health or societal apocalypse due to its widespread impact and disruption of daily life. COVID-19 जब आया और 2021 की मैं हर बार बात करता हूँ क्योंकि जो 2020 का था वो इतना सीवियर नहीं था जो उसका वेरिएंट था। 2021 में जो वेरिएंट आया था, I believe delta था शायद, हाँ डेल्टा ही था। सो, उसने जो इम्पैक्ट डाला, इकोनॉमिक, हेल्थ, सोशल रिपरकशंस हमें देखने को मिले, दुष्प्रभाव हमें देखने को मिले, सब कुछ कलेप्स हो गया, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर हमारा कलेप्स हो गया, हॉस्पिटल्स में भीड़ लगी हुई थी और बेड्स नहीं मिल रहे थे, सब इधर उधर भाग रहे थे और डेथ्स हो रही थी लगातार, हमने डेथ्स देखी हैं। और शमशान घाट हो चाहे कब्रिस्तान हो, लाइन लगी हुई है मुर्दों की वहाँ पे शमशान में जलाने के लिए और कब्रिस्तान में दफनाने के लिए। आ, हमने देखा नदियों में लाशें बहाई जा रही थी। तो इस तरीके से सारा जो हमारा सिस्टम था, इकोनॉमिक सिस्टम, सब कुछ ठप हो गया। So everything came to a halt. हमने एपोकलिप्स देखा, तबाही देखी, तबाही का मंजर, ठीक है। I hope आप रिलेट कर पा रहे हो। अभी हमारे सामने एग्जाम्पल्स हैं, देखते हैं कौन सा सही कौन सा गलत। Many people feared an apocalypse would occur in 2012। बहुत लोगों को लगा कि 2012 में कयामत आ जाएगी, किसी आ, भविष्यवाणी कर्ता ने, नात्रेदमस, बहुत फेमस थे, उन्होंने बोल रखा था 2012 में दुनिया ख़त्म हो जाएगी। सो बहुत सारे लोगों को डर लग रहा था कि कहीं दुनिया ख़त्म ना हो जाए, तो ये सही है, कयामत ना आ जाए। Some believe an environmental apocalypse is looming due to climate change. हम ये वर्ड डिस्कस कर चुके हैं। लूम लार्ज, डोमिनेट करना, वो बने रहना आपके दिमाग में as as a matter of concern. So यहाँ पे लिखा है some believe in environmental apocalypse is looming due to climate change. बहुत सारे लोगों को अब लग रहा है क्लाइमेट चेंज की वजह से एनवायरमेंटल एपोकलिप्स बस आने को है, यानी कभी भी तबाही हम देख सकते हैं आने वाले समय में। बिल्कुल सही है। The survivors of the apocalypse had to rebuild society from scratch, ये भी सही लग रहा है। एपोकलिप्स के जो सर्वाइवर्स हैं उन्हें दोबारा से सोसाइटी को स्क्रैच से बिल्ड करना पड़ा। She felt an apocalypse of emotions upon unexpectedly meeting with her long lost childhood friend. अब it doesn't make any sense. अपने बचपन के खोए हुए दोस्त से दोबारा मिलने से एपोकलिप्स वाले इमोशंस कहाँ से आ गए? हाँ, तबाही वाले इमोशंस गलत है, ठीक है। तो चलिए मूव करते हैं सिनोनिम्स एंड एंटोनिम्स वाले पार्ट पे। कैटेक्लिज्म यानी कोई चीज़ जो आगे तबाही लाए, और डिजास्टर आपको पता ही है, तबाही, कैटेस्ट्रॉफी तबाही, ये सारे सिनोनिम्स के तौर पे यूज़ किए जाएंगे। एंटोनिम्स की बात करें तो साल्वेशन मोक्ष, रिन्यूअल दोबारा से खड़ा कर देना किसी चीज़ को जो तबाह हो गई, कोलैप्स हो गई, उसको दोबारा से खड़ा कर देना, साल्वेशन मोक्ष मिल जाना, यानी अब आपको तबाही और रिन्यूअल की चिंता ही नहीं है। सो ये दोनों एंटोनिम्स के तौर पे कंसीडर किए जा सकते हैं। Next word is consummate. Consummate क्या रेफरेंस लिखा है? AI has been say filtering drug molecules with consummate ease. Okay, consummate adjective है, ईज नाउन है, उसके साथ एडजेक्टिव आ रही है। कंसमेट वर्ब भी होती है, दोनों को डिस्कस करेंगे। मीनिंग क्या लिखा है यहाँ पे कंसमेट का एडजेक्टिव के तौर पे? कंप्लीट और परफेक्ट इन एवरी रिस्पेक्ट, यानी पूर्ण, अपने आप में पूर्ण, हर तरीके से, हर आयाम पे अपने आप में पूर्ण, कंप्लीट, कुछ अधूरापन नहीं है। Example, Ravishankar was a consummate sitar player and composer. Pandit Ravishankar ji की बात हो रही है यहाँ पे, उनके बारे में बोला जा रहा है कि अपने आप में सितार प्लेयर जो थे, वो कंपोजर जो थे, कंसमेट थे, यानी पूर्ण थे, लेजेंड थे, उनका, उनके जैसा कोई दूसरा था ही नहीं। Ratan Tata is a consummate businessman known for his strategic leadership and ethical business practices. Again Ratan Tata ji आ, का नाम जब भी लिया जाता है बिजनेसमैन के कॉन्टेक्स्ट में, बहुत सम्मान से लिया जाता है। आ, इंडिया की बात करें तो आ, हम देखते हैं मुकेश अंबानी हैं जो कि वेल्थ वाइज काफ़ी ऊपर हैं और लाइमलाइट में भी रहते हैं, पर रतन टाटा जी को उनकी सिंप्लिसिटी, उनकी ऑनेस्टी और उनकी एथिकल बिजनेस प्रैक्टिसेस के लिए हम हमेशा रिस्पेक्ट करते हैं। सो कंसमेट बिजनेसमैन है रतन टाटा। दोनों सेंटेंसेस बिल्कुल सही हैं, बेहतरीन सेंटेंसेस हैं। अभी हम मूव करते हैं हमारे, हाँ एक और एग्जांपल है। अब कंसमेट एज ए वर्ब मैंने बताया था, किसी काम को पूरा करना, अधूरा नहीं छोड़ना, किसी काम को पूरा करना। मैराथन रनर हैं, उन्होंने फिनिश लाइन कंप्लीट की और जीते, सो ही consummated the marathon race, ऐसे बोल सकते हैं आप एज ए वर्ब। अभी हमारे सामने एग्जाम्पल्स पढ़ते हैं, कौन सा सही कौन सा गलत। She is a consummate artist known for her exquisite paintings, यानी बेहतरीन पेंटिंग्स बनाने के लिए वो जानी जाती हैं, कंसमेट आर्टिस्ट हैं, बिल्कुल सही है। He was a consummate beginner just starting out in the field, जो बिगिनर है वो कंसमेट नहीं हो सकता, गलत है। The chef's consummate cooking skills were praised by all the guest, बिल्कुल सही है, बेहतरीन उन्होंने खाना बनाया जो, जो गेस्ट ने जिसकी तारीफ की। His performance as Hamlet was the work of a consummate actor. Hamlet Shakespeare ji का ड्रामा है, उसको परफॉर्म किया और जिसने हैमलेट परफॉर्म किया वो कोई ऐरा गैरा या अनाड़ी एक्टर नहीं हो सकता, वो बेहतरीन एक्टर ही होगा। सो ये सेंटेंस भी बिल्कुल सही यूज़ कर रहा है कंसमेट को। चलिए डिस्कस करते हैं हम सिनोनिम स्किल्ड, अडेप्ट यानी निपुण, प्रोफेशन निपुण, किसी स्किल में निपुण, इनएप्ट यानी नौसीखिया जिसको काम नहीं आता, दक्ष ना हो जो, एमेचरिश नौसीखिया मैंने बोला वही आ गया आपके सामने, इनकॉम्पिटेंट यानी क्षमता नहीं है अगर तो इनकॉम्पिटेंट है बंदा या बंदी। तो कंसमेट के एंटोनिम्स वो सारे थे। अभी मूव करते हैं हम हमारे नए वर्ड पे, नेक्स्ट वर्ड पे, which is corollary. Reference क्या लिखा है कोरोलरी का? Getting better at it should pull down risk and as a corollary returns. Okay, corollary returns. Again यहाँ पे कोरोलरी अगेन कॉन्सिक्वेंस है, नाउन के तौर पे यूज हो रहा है। As a corollary, corollary returns. मेरे को ये डाउट लग रहा है यहाँ पे यार, कोरोलरी लिखा हुआ है फिर कॉमा लगा के रिटर्न्स लिखा है, as a corollary comma returns. अच्छा ठीक है, हाँ कोरोलरी के लिए ये आया है आर्टिकल ए और रिटर्न्स अलग से कॉमा लगा के लिखा हुआ है प्लूरल नाउन के तौर पे, बिल्कुल सही है, कोई इशू नहीं। सो, हम बात कर रहे थे कोरोलरी की। कोरोलरी का मतलब होता है अ डायरेक्ट और नेचुरल कॉन्सिक्वेंस और रिजल्ट, यानी कि सीधा सीधा जो प्रभाव है, नेचुरल प्रभाव, यानी कि प्राकृतिक रूप से ये चीज़ होनी ही है या एज ए रिजल्ट रिजल्ट हमें मिलेगी ही, तो हम बोलेंगे कि ये किसी पर्टिकुलर इवेंट का कोरोलरी है। एग्जाम्पल से डिस्कस करते हैं तब समझ में आएगा आपको। The expansion of metro rail networks in India cities, Indian cities is a corollary of rapid urbanization and increasing population densities. हम जो देख रहे हैं रेल नेटवर्क और खास करके मेट्रोज बन रही हैं अलग अलग शहरों में, तो वो क्यों बन रही हैं? वो इसलिए बन रही हैं कि पॉपुलेशन डेंसिटी बढ़ रही है, लोग, जनसंख्या जो हमारी लोगों की वो बढ़ रही है। सो ऑब्वियसली जगह तो उतनी है, अब ट्रांसपोर्टेशन लोगों को करना है तो वो बसेस कम पड़ रही हैं, ट्रेन्स कम पड़ रही हैं, तो मेट्रो रेल नेटवर्क बढ़ाया जा रहा है, शहर में ऑटोज़ कम पड़ रहे हैं या अगर हैं तो जैम बहुत लग रहा है, तो ट्रैफिक को रेगुलेट करने के लिए मेट्रोज़ बनाई जा रही हैं। सो बेसिकली सीधा सीधा ये है कि अगर जनसंख्या बढ़ेगी तो भाई साहब कोरोलरी क्या है कि मेट्रो नेटवर्क या रेलवे नेटवर्क बढ़ाने पड़ेंगे, मजबूरी है, नहीं तो आ, कैसा हो जाएगा, सब केओस क्रिएट हो जाएगा। एक और एग्जांपल है, depleting ground water levels in agricultural regions are a corollary of changing climate patterns and irregular monsoon seasons in India. बिल्कुल सही बात है। हमारे इंडिया में अभी हाल में ही हमने देखा मानसून सीजन हमारा काफ़ी वोलेटाइल हो गया है, कभी दस दिन आगे चला जाता है, पहले आ जाता है, तो उस कारण से जो ग्राउंड वाटर है वो डिप्लीट होने लग गया है, यानी उसको पर्याप्त पानी ना मिल नहीं मिल रहा है, तो इसलिए आ, हमें क्या देखने को मिल रही है, वाटर क्राइसिस देखने को मिल रही है। तो depleting ground water levels in agriculture regions are a corollary of changing climate patterns, यानी कि ये जो हमें देखने को मिल रहा है इफेक्ट, कॉज क्या है उसका, कोरोलरी क्या है, चेंजिंग क्लाइमेट पैटर्न्स, ये कॉज है और इफेक्ट हमें देखने को मिल रहा है, उसी कारण हमें पानी की कमी देखने को मिल रही है ग्राउंड वाटर वाली, यानी जो पानी नीचे ज़मीन के अंदर होता है जिसको पंप के थ्रू हम सबमर्सिबल सबमर्सिबल या ट्यूब वेल्स के थ्रू हम ऊपर लेके आते हैं। ठीक है, सो यही कोरोलरी के एग्जाम्पल से अभी हम डिस्कस करते हैं चार सेंटेंसेस, देखते हैं कौन सा सही कौन सा गलत। The corollary of the new policy was an increase in employment. नई पॉलिसी का कोरोलरी या नेचुरल इफेक्ट या प्रभाव क्या पड़ा कि इंक्रीज इन एम्प्लॉयमेंट हमने देखा, विटनेस किया। The rapid growth of technology has many corollaries including increased connectivity. बिल्कुल सही बात है, टेक्नोलॉजी में जो रैपिड ग्रोथ हो रही है उसने उसके कई सारे कोरोलरीज हमें देखने को मिले, इंक्लूडिंग इंक्रीज्ड कनेक्टिविटी, यानी अब कनेक्टिविटी का इशू नहीं आता है। अब आप ये नहीं कह, कह सकते कि यार आ, मैं उस व्यक्ति तक पहुंच नहीं पाया क्योंकि मेरे पास साधन नहीं था। आज की डेट में नेटवर्क हर जगह है, इंटरनेट हर जगह है और सिम्स हर जगह हैं, कनेक्शंस हर जगह हैं, तो आप एक बार को चलो ठीक है आपके आ, सिम में आप ये आपका प्लान ख़त्म हो गया कॉलिंग का, पर इंटरनेट तो था थोड़ा बहुत, उससे आप कॉल कर सकते थे, तो आप कोई कनेक्टिविटी का बहाना नहीं बना सकता कि भाई मैं आप तक नहीं पहुंच पाया। इस सेंटेंस सही है। A corollary of his hard work was the respect of his peers. A corollary of his hard work was the respect of his peers. I believe सही है। उसका हार्ड वर्क का जो नेचुरल रिजल्ट था वो क्या था, उसने अपने सहयोगियों से इज्जत कमाई। बिल्कुल सही लग रहा है मुझे, कोई इशू नहीं लग रहा है इसमें। The corollary to the story catches readers attention immediately. अब ये कुछ एब्सर्ड सा है, corollary to the story catches readers attention immediately, it doesn't make any sense, so this sentence is incorrect. बाकी सारे सेंटेंसेस सही थे। अभी हम डिस्कस करते हैं सिनोनिम्स, कॉन्सिक्वेंस, दुष्प्रभाव, रिपरकशन यहाँ पे हो सकता है, रिजल्ट, आउटकम, इन क्या आने वाला है रिजल्ट या आउटकम। एंटोनिम्स की बात करें तो कॉज, कारण और रीजन, यानी कि इस कारण से कोई चीज़ हुई वो रिजल्ट है और ये कारण है, सो ऑपोजिट, ठीक है।
I hope आपको समझ में आ गया। कोरोलरी अभी आपके सामने है। नेक्स्ट वर्ड वॉलेटाइलिटी। वॉलेटाइलिटी में वॉलेटाइल छुपा हुआ है, वॉलेटाइलिटी नाउन हो गई, और अगर मैं यहाँ पे वॉलेटाइल कर दूँ, इसको हटा दूँ I T Y को और इसकी जगह पे ई लगा दें, वॉलेटाइल एडजेक्टिव यानी जो बदलता रहे तेजी से, स्टेबल ना हो। Reference, yet markets haven't been able to tame volatility. Tame यानी लगाम लगाना, टेम करना, कंट्रोल करना, meaning liability to change rapidly and unpredictably, specially specially for the worse. यानी कि ये लायबिलिटी की जगह लाइकली होना चाहिए था यार, ये कुछ मुझे अजीब सा लगा। लाइकली टू चेंज होगा, लायबिलिटी टू चेंज क्या हुआ? हाँ गलत लिखा हुआ है ये। लाइकली टू चेंज रैपिडली यानी उसकी उसकी आदत है, अगर कोई चीज़ वॉलेटाइल है तो उसका एक कैरेक्टरिस्टिक है कि वो बहुत तेज़ी से चेंज होगा, वो स्टेबल नहीं होगा, तो लाइकली ही होना चाहिए। Likely to change rapidly and unpredictably यानी आप बोलेंगे ऐसा होगा, होगा कुछ और, फिर आप बोलेंगे कि ऐसा होगा तो फिर वो कुछ और हो जाएगा। सो, ऐसा जो बिहेवियर होता है वो वॉलेटाइल होता है, ठीक है। और ख़ास करके हमें शेयर मार्केट्स में देखने को मिलता है। अब देखिए ये एग्जांपल है रियलाइज्ड वॉलेटाइलिटी। अब ये यहाँ पे आपने कोई शेयर खरीदा किसी कंपनी का, मान लो आपने यहाँ पे खरीदा इस प्राइस पॉइंट पे और आप यहाँ पे पहुँच गए, फिर आपने सोचा चलो बेच देते हैं, पर दिमाग में आया यार अभी यहाँ तक पहुँचा और ऊपर जाएगा, और फिर पता चला वो यहाँ धड़ाम हो गया और फिर आपको यहाँ पे बेचना पड़ा। फिर थोड़े दिन बाद आपने सोचा यार फिर बढ़ने लग गया प्राइस, फिर आपने सोचा यहाँ खरीद लेता हूँ, आपने यहाँ खरीदा और फिर वो यहाँ पहुँच गया, फिर से आप खुश हो गए। फिर आपने सोचा यार थोड़ा और बढ़ जाने देते हैं, फिर वो धड़ाम हो गया यहाँ पहुँच गया, तो यानी वापस से नीचे आ गया, जिस प्राइस पे खरीदा था उससे नीचे आ गए आप। तो ये वॉलेटाइलिटी को शो कर रहा है। और जनरली शेयर्स जो होते हैं स्मॉल कैप शेयर्स, खास करके स्मॉल कैप कंपनीज जो होती हैं उनके शेयर्स अक्सर ऐसे बिहेव करते हैं। सो वॉलेटाइलिटी हमें शेयर मार्केट में देखने को मिलती है। चलिए एग्जाम्पल्स और हैं हमारे सामने। The Indian stock market experienced high volatility during the global financial crisis of 2008। बिल्कुल सही बात है, 2008 में सब प्राइम फैक्टर यूएस में जो हुआ था उसके कारण से हमने अपने इंडियन मार्केट्स में शेयर मार्केट में वॉलेटाइलिटी देखी, हाई वॉलेटाइलिटी, बहुत तेज़ी से मार्केट नीचे जा रहा है फिर ऊपर आ रहा है। सो इस तरीके से वॉलेटाइलिटी हमें देखने को मिली 2008 में। The the variability in monsoon rainfall patterns leads to agricultural volatility in India. सही बात है, मानसून का जो पैटर्न है वो वॉलेटाइल हो रहा है, वेरिएबल है, कभी हो रही है बारिश, कभी सूखा पड़ रहा है, कभी 10 दिन का गैप, कभी 20 दिन का गैप, कभी पहले आ रही है, कभी बाढ़ आ रही है, इस तरीके की जो चीज़ें हो रही हैं उससे क्या हो रहा है, it leads to agriculture agricultural volatility, यानी कि फसलों पे प्रभाव पड़ रहा है बहुत ज़्यादा, रिपरकशंस देखने को मिल रहे हैं, दुष्प्रभाव, और उससे फिर जो भी फसल फसल होती हैं फिर उनके दाम बढ़ जाते हैं, क्योंकि सप्लाई कम होती है, कम फसल होती है, और जब कम होगी तो ऑब्वियसली मार्केट की डिमांड को पूरा करने के लिए प्राइस बढ़ जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल्स डिस्कस करते हैं। The volatility of the currency market makes it difficult to predict exchange rates. बिल्कुल सही है।
Due to the volatility of the situation they decided to evacuate the area. Situation को देखते हुए कभी कुछ हो रहा है कभी कुछ हो रहा है, उसके कारण उन्होंने डिसाइड किया भाई इस, इस एरिया को छोड़ देते हैं, इवैक्यूएट कर देते हैं। बिल्कुल सही है। Emotional volatility can affect personal relationships negatively, बिल्कुल सही बात है। कभी आप खुश हो रहे हैं फिर अगले दिन आप बिल्कुल उदास हो गए, कभी आप शांत हैं फिर आपने अचानक से गुस्सा करना स्टार्ट कर दिया, तो अगर किसी व्यक्ति का नेचर ऐसा है तो रिलेशनशिप नेगेटिवली इफेक्ट तो होंगे ही, बिल्कुल सही है। Volatility in fuel prices can impact the entire economy, ये भी बिल्कुल सही है। प्राइस अगर फ्यूल का ऊपर नीचे होता रहे बार बार तो पूरी इकोनॉमी पे प्रभाव पड़ता है। सो I hope आपको वोलेटिलिटी समझ में आया हो। डिस्कस करते हैं सिनोनिम्स। इन स्टेबिलिटी यानी स्टेबिलिटी की कमी है, टर्बुलेंस यानी कि टर्बुलेंस हो रहा है, गड़बड़ हो रही है। टर्बुलेंस फ्लाइट के कॉन्टेक्स्ट में होता है, जब फ्लाइट बादलों में से या ख़राब वेदर में से होकर गुजरती है तो फ्लाइट जो मूवमेंट है उसका वो काफ़ी होने काफ़ी शेक करने लगती है फ्लाइट, उसको हम टर्बुलेंस बोलते हैं। शेक करना यानी स्थिर ना होना, टर्बुलेंस। फ्लक्चुएशन वोल्टेज के कॉन्टेक्स्ट में आता है, इलेक्ट्रिसिटी के कॉन्टेक्स्ट में वोल्टेज फ्लक्चुएशन हमें देखने को मिलता है। जब पावर सप्लाई प्रॉपर ना हो और वोल्टेज प्रॉपर नहीं आते तो हमें देखते हैं बल्ब एकदम से डिम हो गया, फिर एकदम से लाइट तेज आ गई, सो वोल्टेज फ्लक्चुएशन ये भी नेगेटिव होता है। एंटोनिम्स की बात करें तो स्टेबिलिटी यानी एक जैसा बना के रखना, प्रिडिक्टेबिलिटी यानी आप प्रिडिक्ट कर पा रहे हैं कि हाँ ऐसा ही बिहेवियर देखने को मिलेगा, सो आप उसको एंटोनिम्स के तौर पे कंसिडर कर सकते हैं वॉलेटिलिटी। चलिए next is the idiom straddle the spectrum. अब स्ट्रेडल का मतलब होता है एक पोजीशन लेना। जनरली जो जिमनास्ट होते हैं या जो योगा परफॉर्म करते हैं या योगा आर्ट, वो अपने पैरों को बिल्कुल चौड़ा लेते हैं, वाइड कर लेते हैं और उसको बोलते हैं स्ट्रेडल करना। और स्ट्रेडल का एक और कॉन्टेक्स्ट होता है जिसमें कोई घुड़सवार हो या बाइक राइडर हो, एक पैर इस तरफ दूसरा पैर दूसरी तरफ, उसको भी स्ट्रेडल करना बोलते हैं। स्पेक्ट्रम आपको पता ही है, आपके इंद्रधनुष में रेनबो में अलग अलग कलर्स का जो पूरा एक साथ व्यू होता है उसको हम स्पेक्ट्रम बोलते हैं। अभी हम पहले हाँ चलिए डिस्कस कर लेते हैं reference. Reaction to this information so far straddles spectrum from financial apocalypse is nigh to so what, ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं पहले, आ, आ चुका है। मीनिंग क्या लिखा है? To encompass a wide range और variety of opinions, attitudes, reactions और possibilities. It indicates that there is a diversity of responses और view points across spectrum of possibilities. यानी कहने का मतलब जो सीधा सीधा है वो ये है कि आप एक बात पे नहीं चलेंगे, एक बात एक व्यू पॉइंट पे नहीं चलेंगे। आप जब बहुत सारे व्यू पॉइंट्स को इनकम्पास करते हैं, शामिल करते हैं, सम्मिलित करते हैं, तब आप बोलते हैं कि you straddle the spectrum, यानी बहुत सारे व्यू पॉइंट्स आप एक्सेप्ट कर सकते हो तब। हाँ, फिजिकल कॉन्टेक्स्ट में जो बता रहा था मैं आपको, इन्होंने बिल्कुल स्प्लिट किए हुए हैं अपने लेग्स, सो स्ट्रेडल कर रही है ये, ठीक है।
दूसरा कॉन्टेक्स्ट घोड़े के ऊपर, अब राइडर है, एक पैर इस तरफ दूसरा पैर दूसरी तरफ, अगेन स्ट्रेडल कर रहे हैं। एंड अभी बात करते हैं एब्स्ट्रैक्ट कॉन्टेक्स्ट में क्या मीनिंग है। Political parties in India straddle the spectrum from left wing socialist ideologies to right wing nationalist ideologies. हमारे देश में अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं और सबकी जो आइडियोलॉजीज़ हैं वो अलग अलग हैं। अब लेफ्ट विंग है, लेफ्ट विंग की आइडियोलॉजी रहती है कि सोशलिस्ट रहें वो और कैपिटलिज्म के अगेंस्ट में बात करते हैं वो, और जनरली एथिज्म पे बात करते हैं, है ना, उनका मानना नहीं होता कि भगवान या मूर्ति पूजा जैसी कोई चीज़ होनी चाहिए। और दूसरी तरफ जो राइट विंग है वो बात करते हैं कि टैक्सेस कम से कम हो और फ्री मार्केट हो, और वो उनकी जो सोच होती है वो ऑर्थोडॉक्स होती है, हाँ, बिलीफ सिस्टम पुराना वाला चला रहा चला आ रहा होता है, और मैरिजेस, इन सारे कॉन्सेप्ट पे वो ज़्यादा फोकस करते हैं, जो ट्रेडिशनल तरीके हैं उन पे ज़्यादा फोकस रहता है राइट विंग आइडियोलॉजीज़ वाली पार्टीज़ का। सो, दो अलग अलग पार्टीज़, स्टिल हमारा जो पॉलिटिकल सिस्टम है वो क्या करता है, स्ट्रेडल द स्पेक्ट्रम, यानी हर किसी को साथ में लेकर चलने की कोशिश करता है, इनकम्पास करता है। दूसरा example, reactions to cultural shifts in Indian society such as attitudes towards gender roles or traditional practices straddle the spectrum from acceptance to resistance. अच्छा, यानी कि कल्चरल शिफ्ट्स की अगर हम बात करें इंडियन सोसाइटी में तो हमें जेंडर के रोल्स और ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस देखने को मिलते हैं, यानी कि अलग अलग उस पर हमें व्यू सुनने को मिलते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि भाई औरतों का काम सिर्फ घर पे बैठ के घर देखना होता है, बच्चों को पालना पोसना पोसना होता है, खाना बना बनाना होता है। कुछ लोग होते हैं कि वो बोलते हैं कि नहीं, औरतों को बाहर निकलना चाहिए, उनको जॉब्स करनी चाहिए, करियर बिल्ड करना चाहिए और उनके पास सिर्फ ये काम नहीं होने चाहिए। तो हमें क्या देखने को मिल मिल रहा है यहाँ पे, रिएक्शंस अलग अलग देखने को मिल मिल रहे हैं to cultural shifts. Cultural shifts हमें देखने को मिल रहे हैं such as attitude towards gender roles और traditional practices straddle the spectrum. यानी कि ये जो ओवरऑल जो थॉट है वो क्या करता है, straddle the spectrum from acceptance to resistance, यानी एक्सेप्ट करने वाले भी हैं और रेजिस्ट करने वाले भी हैं। जो अभी मैंने डिस्कस किया विमेन का जो रोल, जेंडर का जो रोल है पर्टिकुलर, उसका आदमी को काम करना चाहिए, आदमी को जाके बाहर निकल के जॉब करनी चाहिए, औरतों को भी करनी चाहिए, ऐसा अगर कह रहे हैं आप तो आप एक्सेप्टेंस और रेजिस्टेंस दोनों की बात कर रहे हैं, तो यानी आप क्या कर रहे हैं, straddle the spectrum, you are straddling the spectrum. अभी हमारे सामने चार सेंटेंसेस देखते हैं कौन सा सही कौन सा गलत। The politicians policies straddle the spectrum from progressive to conservative. हाँ जी बिल्कुल सही है।
पॉलिटिशियन है कोई, उसकी पॉलिसीज जो हैं वो प्रोग्रेसिव और कंजर्वेटिव दोनों तरीके की बातें करती है, जो भी पॉलिसीज हैं उनकी। सो ये सही है। The artist work straddles the spectrum from realism to surrealism. अब जो आर्टिस्ट हैं उनके काम में हमें रियलिज्म यानी कि रियल की जो फोटोग्राफ्स या सॉरी पेंटिंग्स हैं वो देखने को मिलती हैं, और सरियलिज्म यानी इमेजिनेशन पे बेस्ड भी हमें बहुत कुछ काम देखने को मिलता है उनके काम में। तो ये भी सही है sentence. The company's new products straddle the spectrum from budget to luxury. अब कोई कंपनी है उसके उसके जो प्रोडक्ट्स हैं वो बजट प्रोडक्ट्स भी हैं, लग्जरी प्रोडक्ट्स भी हैं। अब एग्जांपल के तौर पे आप मारुति के एग्जांपल ले लीजिए, मारुति के पास बजट कार्स भी हैं और लग्जरी कार्स करके उनका एक नेक्सा करके एक ब्रांड है जिसमें वो लग्जरी कार्स भी बनाते हैं, सो वो भी है। ऐसे ही टाटा के पास भी, टाटा की गाड़ी में जैगुआर जो रेंज है उनकी वो लग्जरी कार्स बनाने के लिए जानी जाती है, ठीक है। So straddle the spectrum. She decided to straddle the spectrum of a research study by selectively choosing only a few topics on the subject. अब ये गलत हो गया, ओनली अ फ्यू टॉपिक्स जहां लगा दिया, अगर चूजिंग डिफरेंट टॉपिक्स होता या वैरायटी ऑफ टॉपिक्स होता तो ये सेंटेंस सही होता। यहाँ पे उन्होंने लिख दिया ओनली अ फ्यू टॉपिक्स, यानी कि वो अपने आप को लिमिट कर रही हैं, कुछ ही टॉपिक्स पे काम करूंगी, तो फिर यहाँ पे हम ये नहीं बोल सकते कि स्ट्रेडल the spectrum वाली बात है। तो this sentence is contextually incorrect. I hope आपको समझ में आ गया हो। अभी डिस्कस करते हैं सिनोनिम्स। स्पैन यानी एक्सपेंशन, कवर यानी लंबा दायरा रखना, सब सबको सम्मिलित करना। इनकम्पास हमने ऑलरेडी डिस्कस किया, लो आगे आपके सामने इनकम्पास यानी सबको शामिल करना, इम्ब्रेस गले लगाना हर किसी को। सो, यहाँ पे अलग अलग आइडियाज़ को इम्ब्रेस और इनकम्पास करने की बात हो रही है। एंटोनिम्स की बात करें तो कॉन्सेंट्रेट एक जगह पे फोकस, फोकस, नैरो डाउन कम कर देना अपनी अपनी जो सोच है उसको, स्पेशलाइज यानी एक ही जगह पे काम करना, एक ही जगह पे फोकस करना। तो ये एंटोनिम्स के तौर पे कंसिडर किए जाएंगे। That's it बच्चा पार्टी। अब क्या करना है, हमेशा की तरह हर एक वर्ड पे और ईडियम पे जो भी जितना भी हमने यहाँ पे डिस्कस किया, आपको बनाना है आपका खुद का एक सेंटेंस सही कॉन्टेक्स्ट में, और आपके सेंटेंसेस के कॉम्बिनेशन को, ग्रुप ऑफ सेंटेंसेस को ड्रॉप कर देना है इस वीडियो लेक्चर्स के लेक्चर के कमेंट्स सेक्शन में। हर एक कमेंट को मैं पर्सनली आंसर करता हूँ, जहाँ मुझे लगता है कि आप सही हैं मैं अप्रिशिएट करता हूँ, जहाँ मुझे लगता है आप गलत हैं मैं आपको करेक्ट फॉर्म शेयर करता हूँ, आपके साथ करेक्ट सेंटेंस शेयर करता हूँ, सो that आप समझ पाएँ कि आप कहाँ पे गलती कर रहे हैं और नेक्स्ट टाइम उस गलती को रिपीट ना करके अपने आप को इम्प्रूव करें, ठीक है। अगर आप ये करते हैं, बिलीव you मी, हर बार बोलता हूँ मैं, आप सबसे ज़्यादा आप सीखते हैं। क्लियर? दूसरा, I am available on Telegram, this is my user name on Telegram. जिन भी बच्चों ने SmartRead कोर्स रिसेंटली परचेज किया है और अभी तक हमारे प्राइवेट Telegram ग्रुप से नहीं जुड़े हैं, I request them, आप मुझे अपना पेमेंट का स्क्रीनशॉट इस यूज़र नेम पे शेयर करें and I will share the private Telegram group invite link with you. Group join करें because actual discussion, actual mentorship उसी ग्रुप में होती है। थर्ड थिंग, पूरा लेक्चर आपने देखा, लेक्चर नंबर 48। लेक्चर देखने के बाद आपको जाना है आपके SmartRead कोर्स के डैशबोर्ड पे और अटेम्प्ट करनी है SmartRead ड्रिल नंबर 48।
With utmost focus of yours. Result आने पर रिजल्ट स्क्रीन से पिक करनी है आपको आपकी आरसी स्पीड और आपका आरसी लेवल, दोनों के स्क्रीनशॉट्स लेके ड्रॉप कर देने हमारे प्राइवेट Telegram ग्रुप में, सो that हमेशा की तरह I can check, I can assess, I can gauge your performance and then I will be able to help you accordingly. मैं विपिन आपसे मिलता हूँ एक नए लेक्चर में कुछ नए वर्ड्स के साथ। Take care.